हेलो किसान भाईयो आप देख रहे हैं डैरी फर्म आइडिया जिसमें मैं आज आपको जरुआ पशु मंदी से कुछ बीका हुआ गाई का डिटेल लेकर आया हूँ इस मंदी की दूरी की बात करें तो बिहार की तोरी के साथ गहर मी रखने के लिए या फिय say के लिए गाय ले सकते हो तो चलिए वीडियो इस्टाट कर रहा हूँ एगाय जो आप लोगे स्कीन पर देख रहे हैं एगाय दयात में 6 है यानि की दूसरी ब्यात में है और इसके निचे बच्चा है वो बच्चरी बच्चे के साथ में है जो कि आप लोगे स्कीन पर देख भी सकते हो और इसकी दूद की बात करें तो इनका ओनर का कहना था कि दोनों समय की दूद की छमता है वो 60 लिटर है लेकिन जिन्होंने भाई खरदा उनका कहना है कि ए गाई दोनों समय में 13 से 14 लिटर दूद कर देगी असानी के साथ और इस गाई की रेट की बात की जाए तो आज की मंडी में ए गाई की रेट मात्र 22,000 रुपया रखा गया था लेकिन ए गाई आज की मंडी में मात्र 46,800 में खरदा गया है जो के आप लोग देख सकते हो 46,800 में खरदा गया है गाई तो मैं कोशिश करूँगा आप लोग को अगली गाई के ओर लेकर चलने का जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन गाई है जो कि आप लोग देख सकते हो milking भी कर लिया गया है और एगाई है एदात में 6 है और इसके निचे बच्चा है वह बच्चरे बच्चे के साथ में है और इसकी दूद की बात के रेटो इनका ओनर का कहना था कि दोनों समय की दूद की छमता है वह 18 लिटर है लेकिन जिन्होंने भाई खरदा उनका कहना है कि एगाई दोनों समय में 60 लिटर दूद कर देगी और इस गाई की milking भी कर लिया गया है जो कि आप लोग देख सकते हो 56 लिटर milking कर लिया गया है और इस गाई की rate की बात की जाए तो आज की मंदी में ए गाई की rate मात्रे कावन हजार में खरदा गया है जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन है तो चली अगली भेंस के गाई के और चल लहा हूँ जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन गाई है जो कि आप लोग देख सकते हो तो चली मैं इसका डिटेल दे दू ए गाई है ए 20 लिटर है लेकिन जिनों ने भाई खरदा उनका कहना है कि आसानी के साथ 16-17 लिटर दूद कर देगी जो कि आप लोग देख भी सकते हो काफी बेहतरीन है और इस गाय की रेट की बात की जाए तो आज की मंदी में एगाय की रेट मात्र 70,000 रखा गया था लेकिन एगाय आज क रेटारीन हो गए हैं तो चल्यांट की दीटेल यह च्छि Personen काया काय है । इसके दात में मिली हुई है और इसके बच्चा है वह बच्चरी बच्चे के साथ मैं जो प्लस प्रयाय कीबाट है और इसकी दूद की बात करे काना था कि दोनों समय की दूद की छमता है वो छमता 10 लिटर है लेकिन ए गाई जिन्हों ने भाई खरदा उनका कहना है कि असानी के साथ एगाई दोनों समय में 7-8 लिटर दूद कर देगी हाला कि आप लोग देख भी सकते हो कुछ और में सूजन देखने का मिलता है और इस गाई आज की मंडी में मात्र 36,000 में खरदा गया था और ए गाई जो आप लोग इसकीन पर देख रहे हैं यह भी गाई आज की मंडी में सेल हो गई है तो चले मैं इसका डिटेल देदू ए गाई दात में मिली हुई है और इसके निचे बच्चा है वह बच्चरे बच्चे के साथ समय बच्चरे बच्चे और इसकी दूद की बात करें तो इनका ओनर का कहना था कि दोनों समय की दूद की छमता है वह 18 लीटर है लेकिन जुनों ने भाई खरदा उनका कहना है के गाई अतसानी से 16 लीटर दूद कर देगी और इसका की आज की मंडी में 50,000 में खरदा गया ह और एगाई जो आप लोग देख सकते हो एगाई भी आज की मंडी में सेल हो गई है तो मैं कोशिश करूँगा आप लोग को एगाई का भी डिटेल देने का तो चलिए मैं इसका डिटेल दे दू यह दात में मिली हुई है और इसके निचे बच्चा है वह बच्चरी तो उनका कहना है कि यह गाई दोनों समय में आसानी के साथ 9-10 लिटर दूर कर देगी और इस गाई की रेट आज की मंडी में मात्र 45,000 रुपया में खरदा गया है जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन अडर बनाई हुई है तो चली मैं आप लोग को अगली गाई की लेकर चल लहां हूँ जो कि देख सकते हो काफी बेहतरीन है जो कि यह घाय आज की मंडी में सेल हो गए है तो चले मैं इसका डिटेल दे दू एक गाया दात में मिली हुई है और इसका निचे बच्चा है वा बच्चरे-बच्चे के साथ में हैं और इसकी दूद की बात करे इस गया की रेट के ब data की जाए तो आज की मंदि में यह गाय की रेट मात्र 65,000 रखा गया था लेकिन यह गाय इसकी मंदी में मात्रे 52,000 रुपया में खरदा गया है जो कि आप लोग को देखाने का परियास कर रहा हूं गाई को बारीकी से जिसे आप लोग को पता चल सके कि गाई किस परकार से है तो देख सकते हो काफी बेहतरीन गाई आज की मंदी